हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। SGPGI लखनऊ नर्स भर्ती 2021, जी हाँ दोस्तों, 173 पदों पर बिल्कुल परमानेंट ऑल इंडिया भर्ती आ चुकी है। इसके लिए ऑफिशियली शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। इसमें nursing tutor, pharmacist, junior engineer, stenographer, data entry operator, इसके अलावा विभिन्न पदों पर भर्ती बिल्कुल दोस्तों ऑफिशियली रिलीज कर दी गई है। तो दोस्तों इसमें कब से आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे, फुल नोटिफिकेशन कब आएगी, योग्यता क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, साथ ही दोस्तों जो आप लोगों का ओल्ड नोटिफिकेशन है इसको भी दिखाने वाले हैं और प्रूफ भी दिखाने वाले हैं कि कैसे आप लोगों को इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है। तो बिल्कुल दोस्तों हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाले हैं, तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है, अगर आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो पूरा वीडियो देखिए। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, यह शॉर्ट नोटिफिकेशन है, हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में आपको मिल जाएगी। अभी मैं आपको सबसे पहले प्रूफ दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आप लोग नोटिफिकेशन को दोस्तों देख लो। Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences, जी हाँ दोस्तों, रिक्रूटमेंट जो निकाली गई है group B and group C post पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर परमानेंट निकाली गई है। ऊपर यहाँ पे देखिए, देख सकते हैं एड्रेस भी दोस्तों दे दिया गया है कि Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences Lucknow से यह परमानेंट ऑल इंडिया भर्ती निकाली गई है और group B and group C के पदों पर वैकेंसी रिलीज की गई है। इसमें देखिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है अभी उसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। 8 वैकेंसी है नर्सिंग ट्यूटर की, जी हाँ, college of nursing nursing tutor की यहाँ पे 8 वैकेंसी है, जो कि एससी कैटेगरी में 2 वैकेंसी है, ओबीसी में 2 वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस में 1 वैकेंसी और यूआर कैटेगरी में 3 वैकेंसी है। लेवल 10 के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। इसी तरह से टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे 3 वैकेंसी है। नंबर थर्ड यहाँ पे देखिए मेडिकल सोशल सर्विस ऑफिसर की 11 वैकेंसी लेवल 6 के अंतर्गत यहाँ पे दोस्तों सैलरी मिलेगी। ऐसे करके आप लोग यहाँ पे देखिए तो फार्मासिस्ट ग्रेड थर्ड के लिए कुल 14 वैकेंसी है, फिजियोथेरेपिस्ट ग्रेड फर्स्ट के लिए 11 वैकेंसी है, असिस्टेंट डाइटिशियन के लिए 6 वैकेंसी है और जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए दोस्तों 9 वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 4 vacancy, junior engineer air conditioning wing के लिए 2 वैकेंसी, मैकेनिकल जेई मैकेनिकल के लिए 2 vacancy, data entry operator DEO group C की यहाँ पे 14 vacancy, store keeper cum purchase assistant के लिए 15 वैकेंसी, पर्सनल असिस्टेंट के लिए 10 वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों देखिए स्टेनोग्राफर की 22 वैकेंसी, ड्राइवर की 10 वैकेंसी। अब सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए देखिए दोस्तों नोटिफिकेशन निकाला गया था, ओल्ड नोटिफिकेशन निकाला गया था 2017।
से 2018 के बीच में यह नोटिफिकेशन नंबर था। इसमें दोस्तों नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया था और यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर भी देख सकते हैं, जिसमें नंबर वन नोटिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन दी गई है। नंबर टू नोटिफिकेशन 2015 से 2016 को ऐड किया गया है और 2017 से 2018 को ऐड किया गया है, 2013 से 2014 को ऐड किया गया है। इन सभी को ऐड करके एक नई नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। यह दोस्तों नोटिफिकेशन जो है सत्रह नवंबर सत्रह नवंबर 2021 यानी कल की डेट में, आज है अठारह नवंबर, कल हिंदुस्तान ई पेपर में पब्लिश की गई थी। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे डाउनलोड करना है, तो सबसे पहले उसको मैं दिखा देता हूं। देखिए प्यारे दोस्तों, हमने जो है हिंदुस्तान ई पेपर ओपन कर रखा है, आप लोग गूगल पर जाके देख सकते हो। हिंदुस्तान ई पेपर आपको सर्च करना है। नीचे आइए, यहाँ पे डेट मेंशन करिए सत्रह नवंबर 2021। इसके बाद दोस्तों देखिए दोस्तों, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दिखाऊंगा प्रूफ के साथ, कोई फेक वीडियो नहीं है। तो अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो। देखिए सत्रह नवंबर लखनऊ यहाँ पे आ चुका है और आपको लखनऊ ही देखना है। अब यहाँ पे पेज नंबर वन है, इसको आप लोगों को क्या करना है, नेक्स्ट पेज पर जाइएगा। अभी मैं आपको देखिए एक मिनट, आ, कुछ लोग बोलेंगे बोलेंगे कि सर कैसे चेक करना है, इसलिए मैं आपको बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखा रहा हूँ। आपको नेक्स्ट पेज पर जाना है। देखिए नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है, ये नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। इसके बाद फिर आपको नेक्स्ट पेज पर जाना है और जैसे ही आप लोग पेज नंबर यहाँ पे देखिए, हाँ, इसके बाद अब यहाँ पे देखिए ऊपर आप लोगों को सबसे पहले दिखा देते हैं, आपको पेज नंबर टू देखना है, लखनऊ हिंदुस्तान ई पेपर, और पेज नंबर टू पर ही आप लोगों को देखना होगा। नीचे आइएगा, यहाँ पे देखिए संजय, एक मिनट, बिल्कुल दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूं। तो नीचे आप लोग यहां पे देखिए ये शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। तो दोस्तों अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पे सत्रह नवंबर लखनऊ मेंशन किया गया है, तो कोई फेक वीडियो नहीं है, जाके आप लोग जल्दी से डाउनलोड कर लो। इसके बाद बात करते हैं ऑल नोटिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए ऑल नोटिफिकेशन की एक वेबसाइट है और ऊपर नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है। यह नोटिफिकेशन नंबर है 2017 से 2018 और वहाँ पर यहाँ पे देखिए आप लोगों को मिल जाएगी 2013 से 2014। तो दो तीन नोटिफिकेशन को मर्ज करके एक नई नोटिफिकेशन रिलीज की गई है, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे तो जूनियर इंजीनियर सिविल की यहाँ पे पहले देखिए सात वैकेंसी थी, दो वैकेंसी बढ़ाकर नई नोटिफिकेशन जारी की गई है, नौ वैकेंसी हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पे बात करें तो जूनियर इंजीनियर एसी की यहाँ पे दो वैकेंसी, इसको भी बढ़ाया गया है और कुछ कम भी किया गया है। स्टेनोग्राफर की यहाँ पे देखिए पहले तेईस वैकेंसी थी, जिसे अभी जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, अगर इसमें हम बात करते हैं तो इसमें देखिए स्टेनोग्राफर की कुल बाईस वैकेंसी हो चुकी है, एक वैकेंसी कम कर दी गई है।
और यहाँ पे देखिए store keeper cum purchase assistant, इसको दोस्तों यहाँ पे लगभग ऐड कर दिया गया है। हाँ जी हाँ दोस्तों, इसको ऐड कर दिया गया है। तो कुछ पोजीशन को ऐड किया गया है, इसके साथ ही नोटिफिकेशन को रिलीज कर दिया गया है। यह दोस्तों ओल्ड नोटिफिकेशन है, आप लोग गूगल पर जाके देख सकते हैं। और इसके बाद जो है आप लोगों को बता दें जो इसका ओल्ड नोटिफिकेशन जारी किया गया था, अब ये दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आने वाला है आज शाम को या लगभग कल आपको नोटिफिकेशन SGPGI के वेबसाइट पर मिल जाएगी। ये दोस्तों देखिए 2018 ये ओल्ड नोटिफिकेशन है। यहाँ पे देखते हैं फार्मासिस्ट और ये सब देखिए जूनियर इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है, सात वैकेंसी थी, नौ वैकेंसी हो चुकी है। डाटा एंट्री ऑपरेटर की थी, लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड को यहाँ पे अब की बार वैकेंसी को हटा दिया गया है। और इसके बाद देखिए असिस्टेंट अकाउंटेंट को भी हटाया गया है, चीफ लाइब्रेरियन को भी हटा दिया गया है। तो जो ग्रुप ए है इसको हटाया गया है, group B and group C की यहाँ पे वैकेंसी रिलीज की गई है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो बाकी सभी सारी इन्फॉर्मेशन आपको दोस्तों जल्द ही फुल नोटिफिकेशन के द्वारा मिलेगी। बाकी नई नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देखिए I thirty four B recruitment oblique twenty twenty one से लेकर ट्वेंटी टू, तो दो हज़ार इक्कीस से 2022 का नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो बिल्कुल दोस्तों ऑफिशियली शॉर्ट नोटिफिकेशन अमर यहाँ पे जो हिंदुस्तानी पेपर है इसमें आ चुका है, अमर उजाला पेपर में मेंशन नहीं किया गया है, तो आपको हिंदुस्तानी पेपर देखना है। या दोस्तों ओल्ड नोटिफिकेशन को मर्ज करके एक नई नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हो, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद यहाँ पे जैसे ही इसका ऑनलाइन स्टार्ट होगा, फुल नोटिफिकेशन आएगी, सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आपको Job India चैनल पर मिल जाएगी। तो दोस्तों फेक नोटिफिकेशन नहीं है, यह ओल्ड नोटिफिकेशन को रीओपन किया गया है और फिर से नोटिफिकेशन आएगी। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।